हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका बरदान पकबान में और आज में लेके आई हूँ आपके लिए कॉफी बनाने की रेसिबी इसको हम बनाएंगे बिल्कुल अलग तरह से यानि जैसे हम रेस्टरेंट में पीते हैं कॉफी बिल्कुल एक दम झागदार कॉफी क्रीमी कॉफी बना के हम त्यार करेंगे तो वीडियो को पूरा देखी और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देज़ेगा तो चलिए फटा-फट से हम यह जहागदार क्रीमी गर्मा-गर्म कॉफी बनाना शुरू करते हैं तो कॉफी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगी कॉफी और एक ग्लास तो इस ग्लास में मैं डालूंगी यहां तीन चंबच के करीब कॉफी दीसरा चंबच और अब मैं यहां पे डालने वाली हूँ चीनी तो यहां पे तीन चंबच में चीनी लूँगी आप अपने स्वाथ के अनसार कम या ज्यादा चीनी रख सकते हैं और अब मैं डालूंगे यहाँ पे लगवग डेड़ चमबच के करीब पानी, तो पानी हमें ज्यादा ने डालना है, थोड़ा सा पानी डालना है, बस थोड़ा सा यह मिक्स हो जाए, अचैसे यह दिखिए, इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है इसको, और लगतार चलाते हुए इसको फेट के तियार करना है, जब टक यह अपना कलर चेंज ना कर दे, इसी तरह से चलाते हुए, हमें इसको फेट लेना है, और आई दिख सकते हैं, आप थोड़ा सा कलर इसका चेंज होने लगा है, तो इसी तरह से हम चलाते जाएंगे, जब तक यह एकदम क्रीमी नहो जाए और यह दिखिए इसका कलर जो है चेंज होना शुरू हो गया है तो इस तरह से कॉफी जो है बनना के बहुत अच्छी तयार होती है एकदम रेस्टोरेंट जैसे थोड़ा सा हमारे हाथों कि इसमें कसरत जरूर हो जाती है तो मैं आपको दिखाते हूँ यहां पांच कॉफी पिटके तयार होई है और यह दिखिए पूरा एक गलास भरके हमारी कॉफी तयार हो गई हो और इसको मैं रख लूँगी एरटाइट कंटेनर में भरके और जब भी मन करें आपका इस तरह से आप रख सकते हैं और फटा पट गर्म कॉफी बना करके तयार कर सकते हैं आपके पास टाइम नहीं हो तो इस तरह से करके आप यह टाइट कंटेनर में रख लीजिए और जब भी आपका मन करें फटा फट से कॉफी दियार कर सकते हैं और अब हमें यहां पर चाहिए दूद तो दूद को पहले ही मैंने उबाल कर गरम कर लिया है और यहां एक कप और इसमें मैंने कोई भी शक्कर वगेरा नहीं डाली है तो अब यहां पर लेंगे हमें एक कप और उसमें डालेंगे हम कॉफी जो हमने फेट के रखी हुई है तो यहां मैं तीन चमच के करीब कॉफी डाल रही हूँ आप एक बार ज़रूर इसको ट्राइ कीजे और अब मै लूंगी दूद जो हमने गरम करके रखा है बस हमें क्या करना है इसको हम थोड़ा सा उच्छाल के डालेंगे मतलब थोड़ा सा दूरी से डालेंगे जिससे इसमें अच्छे से जाग बन पाएं तो इस तरह से हम कप को नीचे रखेंगे और धार बानते हुए इस दूद को कफ के अंदर डालेंगे और ये देकिए मैंने सारा दूर डाल दिया है और इक मस्षक की घाल अच्छा कौफी बनकर के तयार है कृती है कितने सारे इस में जाग हैं, यह क्यान मानिए जितना देखने में सुनदर है, उससे कहीं जदा पीने में टेस्टी थी तो इस तरह से कौफी बनाना जब भी आपको कॉफी बनाने का मन हो, इसταरह से एक बार ज़रूर ट्राइ कीज़े, आपको बहुत पसंद आएगी तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर जरूर कदीजी का साथी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा जल्दी मुलाकात होगी आपसे एक ऐसी ही वीडियो के साथ तब तक देखते रहें वर्दान पकवान वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन शुब हो